नमस्कार, मेरा नाम Dr. Dhiraj Kumar है, मैं Neurosurgeon हूँ Ford Hospital में। हम आज चर्चा करेंगे मिर्गी के बारे में। ये आम कंसेप्ट है कि जैसे सड़क पे हम लोग जिस तरह के मिर्गी के मरीज देखते हैं वही एक मिर्गी का प्रकार है। ये एक बिल्कुल भ्रांति है। ये हम लोग जान लें कि दुनिया में कम से कम 25 तरह के मिर्गी पाए जाते हैं जो तरह तरह के लक्षण प्रस्तुत कर सकते हैं, जैसे याददाश्त में कमी आना, अचानक से बेहोश हो जाना, अचानक कहीं पे दर्द होना, हाथों का कंपन, पैरों का कंपन, यहाँ तक कि धड़कन तेज हो जाना, खूब पसीने चलना, ये सारे तरह के लक्षण देकर मिर्गी आ सकते हैं। तो इसका एक समुचित सबसे पहले तो डायग्नोसिस होना बहुत ही ज़रूरी है किस प्रकार की ये मिर्गी है। और दूसरा ये कि यदि उस हमने ये डायग्नोसिस कर लिया कि ये इस प्रकार की मिर्गी है तो उसके स्पेसिफिक दवाएं उपलब्ध हैं जिनको चलाने से मिर्गी पर कंप्लीट काबू पाया जा सकता है। बहुत ही एक रेयर किस्म की मिर्गी होती है जिसको mesial temporal lobe epilepsy M T L E भी कहते हैं। ये एकमात्र ऐसा मिर्गी का प्रकार है जिसमें सर्जरी से भी फ़ायदा होता है। एक दूसरी चीज़ जानने वाली बात यह है कि मिर्गी ज़रूरी नहीं है कि बिना किसी कारण से आ रही हो। हो सकता है ब्रेन के अंदर उसका कोई स्टिमुलेंट कारण, उत्प्रेरक कार्य, कोई सोर्स मौजूद हो। इस तरह के जो उत्प्रेरक चीज़ मौजूद होती हैं उसमें प्रमुख हैं एक कि यदि किसी को कोई ट्यूमर आ रहा हो, शरीर के ब्रेन के भीतर डेवलप हुआ हो कोई ट्यूमर, या हाइड्रोकिफलस जिसमें ब्रेन के अंदर पानी बढ़ जाना हुआ, या किसी चोट के बाद ग्लायोसिस। तो हम ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखें कि मिर्गी के साथ साथ कोई अदर लक्षण दे रहे हो, अलग से कोई और लक्षण हो, जैसे सिर दर्द की समस्या, अचानक से प्यास ज़्यादा लगना या सिर दर्द के साथ उल्टी आना, इस तरह की यदि समस्या हो और साथ में कभी मिर्गी या मिर्गी के किसी प्रकार का लक्षण पाया गया हो तो उसका इमेजिंग के माध्यम से समुचित डायग्नोसिस ज़रूर कराएं। इमेजिंग में मुख्य तौर पे एमआरआई जो कि बहुत ही ज़रूरी है और ईईजी ये भी एक इसमें सहायक सिद्ध होता है। दवाओं के बारे में यदि हम बात करें तो अभी हज़ारों तरह की मिर्गी से लड़ने की दवाएं मौजूद हैं, जिसमें कुछ दवाएं तो ऐसी हैं जो कि बिल्कुल पूर्णतः जड़ से ये ख़त्म कर सकती हैं। कुछ सर्जरी भी इसमें होते हैं, यदि कोई कारण मौजूद हो तो सर्जरी के माध्यम से बहुत ही समुचित इलाज है। हाइड्रोकिफलस यदि किसी को आ रहा हो तो शंट के बाद वो मरीज आमतौर पे मिर्गी से मुक्त हो सकता है। यदि कोई छोटा मोटा ट्यूमर हो या लो ग्रेड ग्लायोमा हो तो उसके भी उपचार के बाद, उसकी सर्जरी के बाद मिर्गी से पूर्ण आज़ादी पाई जा सकती है। तो हमें ज़रूरत है जागरूक रहने की, कारण ढूंढने की और सही डॉक्टर से सही परामर्श लेने की। धन्यवाद।